बच्चों, जीतने में और हारने में केवल एक छोटा सा फर्क है, वो फर्क है मानने का। आपने अगर हार मानी नहीं है तो आप हारे नहीं हो, और जब तक आपने ये हार नहीं मानी है तब तक आप जीत सकते हो। फर्क बस इतना है कि जो सिचुएशन है ना, उसको एक 360 डिग्री का एंगल रोटेट करने की ज़रूरत है। आप जहां भी खड़े हो एक टर्न अराउंड लो, जो आपके सामने है, जो आपको कुछ भी बोल रहे हैं कि तुमसे नहीं हुआ, तुमने पूरा साल मेहनत करी, क्या किया तुमने, तुम्हें क्यों एडमिशन नहीं मिला, जो भी तुमसे सवाल पूछ रहे हैं, इस वक्त उनको जवाब देने की ज़रूरत नहीं है। इस वक्त मेहनत करने की ज़रूरत है, इस वक्त काम करने की ज़रूरत है, और इस वक्त अपने आप को एक और मौका देने की ज़रूरत है कि हाँ, हम भी वो कर सकते हैं, हम भी वो चाह जो हमने चाहा है उसको हासिल कर सकते हैं। तो ये वीडियो मैं डेडिकेट करूंगी उन सभी बच्चों के लिए जो एक और चांस ले रहे हैं, जो एक और मौका दे रहे हैं खुद को, अपने आप को प्रूव करने के लिए एक और बार फाइट ऑन करने के लिए तैयार हैं। और अगर आप तैयार हो तो ये वीडियो आपके लिए है। ये वीडियो आपको वो दिशा देने वाली है जो आपको सही तरीके से बताएगी कि आपके लिए क्या सही होगा, अब से किस तरीके से आपको मेहनत करनी है, किस तरीके से आपको काम करना है, वो ये वीडियो आपको सिखा रही होगी। और मैं आप लोग का welcome करती हूँ इस सेशन में। सभी लोग इसी के साथ एक वीडियो को ज़रूर यहाँ पे लाइक कर देंगे। और मैं एक सवाल आप लोगों से पूछूंगी कि क्या, क्या आपको खुद को एक ड्रॉपर बोलना चाहिए? क्या आप एक ड्रॉपर हैं? ड्रॉपर एक बहुत ही ना नेगेटिव सा वर्ड लगता है। मतलब अगर मैं सोच सुनूं कि यार तुम एक ड्रॉपर हो, तुम CUET के ड्रॉपर हो, मतलब तुम तुमने कुछ ड्रॉप किया है। Drop is something with negative, negative C vibe देता है ये। तो मैं तुमको ड्रॉपर बिल्कुल नहीं बोलना चाहूंगी, मैं तुमको बोलना चाहूंगी तुम फाइटर हो, right? You are fighter, you want to fight again, you want to give yourself one other chance, you want कि मैम मैं लोगों की बातों से अफेक्ट नहीं होने वाला हूँ, मैम मुझे जिस डायरेक्शन में जाना है, मुझे जिस गोल पे जाना है, मैं वहां जाकर ही मानने वाला हूँ। तो मैं सबसे पहली बात तो आपको बोलूंगी कि आप अपने आप को ड्रॉपर नहीं बोलेंगे, आप लोग अपने आप को फाइटर्स बोलने वाले हैं। And you people are fighter. बिल्कुल आसान नहीं है यार शुरुआत से चीज़ों को शुरू करना, शुरुआत से एक और साल लगना एक, एक ऐसे एक एग्जाम के लिए जहाँ पे मैं ऑलरेडी एक बार कहीं ना कहीं वो रिजल्ट नहीं पाया हूँ जो जिसके लिए मैंने पूरा साल एक मेहनत करी थी। अगर, अगर ये बात आपने करी है, अगर आपने ये फैसला लिया है तो डेफिनेटली आप बहुत स्ट्रांग है, मेंटली बहुत स्ट्रांग है। और अगर आप मेंटली स्ट्रांग है ना तो आप सब कुछ कर सकते हैं। सारा खेल दिमाग का है, और जिस दिन दिमाग आपके साथ है, जिस दिन दिमाग ने आपका वो, वो फैसला ले लिया, वो फैसला लेना ही यार सब कुछ है। अगर जब तक मैं फैसला नहीं लूंगा, मैं कितना ही पढ़ लूँ, कोई, कोई असर नहीं आने वाला है। जिस दिन तुमने वो फैसला खुद से ले लिया और किसी के लिए नहीं, कोई, कोई नहीं तुम्हारे को ये मोटिवेट कर सकता है, कोई तुमको ये नहीं बता सकता है कि यार तुम पढ़ लो, तुम ये कर लो, तुम्हें टाइम वेस्ट नहीं करना, तुमको यहाँ नहीं जाना, ये नहीं करना, जो करना है करो। दिमाग में क्या है वो सही होना जरूरी है। दिमाग में अगर है ना कि मुझे यार ये एडमिशन लेना है, मुझे इस कॉलेज में जाना है, अगर ये दिमाग में थॉट आ चुका है तो फिर तो अब तो केवल इम्प्लीमेंट होना बाकी यार, सारा काम वही ना बोला जाता है, क्या कहते हैं कि एक बहुत बड़ा सिचुएशन है कि आपको कहे कि माउंट एवरेस्ट चढ़ना है, ठीक है, किसी एक, किसी एक इंसान ने प्लेज लिया कि मुझे माउंट एवरेस्ट चढ़ना है, वो माउंट एवरेस्ट चढ़ चुका है अगर उसने ये सोच लिया है। मतलब I I went through a story, मैं आपको बताना चाहूंगी क्योंकि I think ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है आपके दिमाग में एक uh, सही डायरेक्शन आपको देने के लिए। हर बच्चा जो भी ये वीडियो देख रहा है, <clears throat> there was a women, उनका एक एक्सीडेंट हुआ and she lost her legs and she was married, but वो इतना भयंकर एक्सीडेंट हुआ कि मतलब she was almost dead, मतलब ऑलमोस्ट डेड, कुछ कुछ नहीं बाकी था, लेकिन स्टिल she survived. And उस दिन when she was in hospital उन्होंने ये सोचा कि यार मैं तो it was gone, कुछ नहीं बाकी था, पर मैं क्यों बची? शायद कुछ एक मेरे अंदर एक मेरा गोल होगा या कुछ ऐसी चीज होगी जिसके लिए भगवान ने मुझे कहा कि नहीं अभी अभी बाकी है, तुम में अभी बात बाकी है। तो उस दिन she decided कि I will climb Mount Everest. हालांकि she she was like वो नहीं चल पाएंगी, वो नहीं चल सकती थी, पर वो जो सोच थी ना, वो सोच जिस दिन उन्होंने ले ली, समझो कि वो माउंट एवरेस्ट चढ़ गए, क्योंकि वो सोच जितनी स्ट्रांग है ना, चाहे टारगेट कितना भी बड़ा हो वो आप अचीव कर सकते हो। तो सबसे पहली बात आपकी सोच की, अगर आपकी सोच स्ट्रांग है ना तो अब तो काम बस होना बाकी है, अब तो बस वो डेट आनी बाकी है जिस दिन तुमको एडमिशन मिलना है। तो सिंपल बात है, सोचना बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैं तुमको ड्रॉपर नहीं बोलूंगी, मैं तुमको फाइटर बोलने वाली हूँ। सबसे पहली प्रायोरिटी क्या है? सबसे पहली प्रायोरिटी है जो मैंने बोला सोच, और दूसरी इसके साथ जो चीज जुड़ी हुई है वो है उस सोच का इम्प्लीमेंटेशन। अब सोच लिया है मैम, करना तो है, करना है, जी जान से करना है, लेकिन अब कैसे करना है उसको सीखने के लिए जो तुमने एक ऑलरेडी एक्सपीरियंस लिया है, क्या लिया है, एक ऑलरेडी एक्सपीरियंस लिया है, उसको यूज करना बहुत जरूरी है। तीन बातें। सबसे पहली बात, आपने एक साल इस एग्जाम को अगर दिया है तो आपने कुछ जो चीजें होंगी जो आपने गलत करी हैं, वो इंसान नहीं जो अपनी गलतियों से ना सीखे। गलतियां करना गुनाह नहीं है, बट गलतियां सेम रिपीट करना बहुत बड़ा गुनाह है। तो अगर आपने कुछ गलतियां करी हैं, सबसे पहले तो आपको वो फाइंड आउट करना है कि मैंने क्या गलत किया, मैंने पढ़ाई नहीं करी, मैंने प्लान के साथ पढ़ाई नहीं करी, मैंने मैम के साथ पढ़ाई नहीं करी, मैंने खुद से पढ़ाई करी, मैंने रिवीजन नहीं करा, मैंने टेस्ट नहीं दिए, क्या नहीं किया तुमने, वो सोचना है सबसे पहले। अगर ये ही नहीं पता कि तुमने गलत क्या किया पिछले साल, तो इस साल भी वही करोगे ना यार। अगर तुमको यही नहीं पता कि तुमने पिछले साल ऐसा क्या चीज थी जो तुमने सही नहीं करी, तो इस साल का क्या ही मतलब यार, क्यों ही हम दोबारा से, नहीं फायदा ना फिर देने का पेपर, जब मुझे ही नहीं पता मैंने क्या गलत किया, मैं तो सही कर रहा था यार। अगर तुमने एक्सेप्ट ही नहीं किया कि तुमने कुछ गलत किया तो फिर तो शुरू ही नहीं कर सकते हो, राइट। तो सबसे पहले इंपॉर्टेंट है कि आप ये पता करो कि तुमने क्या गलत किया और फिर फाइंड आउट कि तुम्हें किससे पढ़ना है, because you need to have a guide, you need to have a mentor. वो वो खुद से यार मेहनत करना एक अलग केस है, लेकिन खुद से मेहनत एक होता है ना कि यार तुम लोग लगे पड़े हो, एक होता है स्मार्ट वर्क। टाइम कम है, तुम्हें ज़रूरत है टीचर्स की, तो पहले तो डिसाइड करो कि तुम्हें किससे पढ़ना है। वो तुम्हारा जिससे भी मन करे, मैं नहीं बोलूँगी कि तुम मेरे से पढ़ो या किसी और से पढ़ो, तुम्हें जिससे फील होता हो कि यार ये मैम या ये सर हैं जो मेरा करवा देंगे, मैं इनको फॉलो कर लेता हूँ, मैं कर जाऊँगा। और टीचर पे अगर तुमने तुमने टीचर सेलेक्ट कर लिया तो भरोसा करो। अगर तुम भरोसा नहीं करोगे टीचर पे तो कोई कोई कुछ नहीं कर सकता, सारी खेल ही भरोसे का है यार। अगर तुम ये फील करोगे उस टीचर को, मतलब मान के चलो कि यार अब जो इसने बोला वो पत्थर की लकीर है, मेरे को ये करना ही करना है। मैम ने बोला दस घंटा पढ़ना है, पढ़ना है। मैम ने बोला दस घंटे उठना नहीं है, यहाँ से नहीं उठना है, तो पहले तो वो डेडिकेशन लानी पड़ेगी। और वो जब डेडिकेशन आएगी तो प्लान अपने आप आएगा, क्योंकि अगर तुम एक टीचर के साथ जुड़े हो तो टीचर बिना प्लान के तो आता नहीं है, टीचर कभी भी तुमको बीच में नहीं छोड़ने वाला है। तो सब उसके बाद तुम्हारा प्लान ऑटोमेटिकली बन जाएगा अगर तुमने टीचर्स को अपना डिसाइड करा। ठीक है, सबसे पहली बात शुरुआत के लिए। अच्छा, मिस्टेक्स की अगर मैं बात करूँ तो सबसे पहले ज़रूरत है कि जो गलतियां तुमने करी, क्योंकि यार सीखूंगी तो मैं हुई, अब आगे नया पढ़ने वाले हैं हम, लेकिन जो मैंने ऑलरेडी करा वो थे ब्लंडर्स, और अगर वो मैंने रिपीट करे तो रिजल्ट सेम आने वाला है। तो सबसे पहली और सबसे इंपॉर्टेंट बात, जो तुमने ब्लंडर्स कर दिए हैं उनको रिपीट नहीं करना है। क्या थे वो ब्लंडर, खुद से सोचो एक बार। मतलब मैं चाहूंगी तुम अपने आप को एक बार इंट्रोस्पेक्ट करो कि क्या गलत करा है तुमने जिसकी वजह से आज हमारा जो रिजल्ट है वो वो नहीं है जो मैं चाहता हूँ और जिसको मुझे बदलना है। कोई कोई बैक ऑप्शन नहीं है, कुछ नहीं सोचना है, बस बदलना है, राइट। तो क्या होगा वो अगर मैं बोलूँ तो पहली चीज मैं मेरे को लगता है जो मैक्सिमम बच्चों के साथ है वो है प्रोक्रेस्टिनेशन। मतलब आप टालते हो, आप आज का काम आज नहीं करते हो। अभी भी शायद ऐसा कर रहे होगे कि आज मैम ने बोला ये पढ़ना है बट नहीं पढ़ रहा हूँ, मैं यहाँ चला गया, मैं ये कर लिया, मैंने वो कर लिया। जब तक टालोगे कि कल करूंगा, सच्चाई है कल नहीं आएगा, कभी नहीं आएगा। तो सबसे पहली बात आपको टालना बंद करना है। जो आज का काम है वो आज करना ही पड़ेगा। जो तुम्हारी कमजोरी, अगर तुम्हारी कमजोरी एक जगह ना बैठना है तो उसको नेग्लेक्ट नहीं करना है, उस पर काम करना है। अगर तुम्हारी कमजोरी है, तुम्हें ऑर्गेनिक नहीं समझ में आती, क्यों छोड़नी है, उसको ही पढ़ना है। जिस दिन अपने डर को बोलोगे ना यार जो चीज मुझे डराती है ना सबसे पहले तो उसी को करके मानूंगा मैं। मैथ्स नहीं पसंद, मैथ्स ही पढ़ूंगा, हिस्ट्री नहीं आती हिस्ट्री पढ़ूंगा, इंग्लिश नहीं आती इंग्लिश ही पढ़ूंगा, जो नहीं आता वही पढ़ूंगा। अगर ये तुम लोगों ने एक वो होता है ना, वो कब होगा, डिटर्मिनेशन। अगर डिटर्मिनेशन ही नहीं है तो फिर तो कुछ नहीं हो सकता ना। अगर तुम तुम अपने अंदर से नहीं बोल सकते हो ये कि मैं यार ये एक साल दे रहा हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट है मेरा एक साल, मैं साल दे रहा हूँ इसको एक और, तो मैं हाफ हार्टेडली क्यों दूं, जब मुझे करना ही है तो मैं क्यों ऐसा इतना करूं कि मैं यार एकदम इसको पार करके जाऊं। तो ये जो ब्लंडर्स मैंने करे हैं, इसके अलावा तो बहुत ब्लंडर होंगे, तुम इधर गए, तुमने उधर किया, तुमने पढ़ाई नहीं की, तुमने टाइम पे जो भी है, और हो सकता है तुमने सब किया भी हो, हो सकता है तुमने पढ़ाई भी करी हो, सब कराओ, लेकिन फिर भी रिजल्ट नहीं आया।
एक चीज़ और, बहुत बच्चे बोलते हैं कि मैम लक नहीं था, लक होना भी ज़रूरी है। मैं तुमको एक चीज़ बोलूँगी, अगर तुम्हारा हार्डवर्क इतना स्ट्रांग है, इतना स्ट्रांग है ना कि मतलब सब कर लिया है तुमने, तो लक भी आएगा, ये होता है। अगर तुमने इतनी मेहनत कर ली है, तुम्हें कोई भी नहीं रोक पाएगा। अगर थोड़ी सी भी कसर छोड़ी है, थोड़ी सी भी, तो कहीं ना कहीं फिर तो लक फैक्टर आ जाता है। तो मैं चाहूंगी तुम लक के ऊपर छोड़ो ही मत यार चीज। ये साल है बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत बहुत ज्यादा, एक एक दिन आपके लिए इंपॉर्टेंट है यार, बहुत क्रूशियल फेज ऑफ लाइफ में हो तुम, तुम्हारा करियर डिसाइड होने वाला है इससे। तो नहीं छोड़ना है कोई भी स्टोन अनटर्न, नहीं छोड़नी है कोई भी बात, राइट। सिंपल सी बात है, सबसे बड़ा ब्लंडर जो मुझे लगता है वो है हाफ हार्टेड एफर्ट। एफर्ट तो मारोगे, तुम बोलोगे मैम पढ़े थे हम तो, मैम हमने तो ये भी किया था, लेकिन अगर वो एफर्ट हाफ हार्टेड है, हाफ हार्टेड का मतलब क्या है, कर लेते हैं ऐसा वाला अगर है, तो फिर तो फिर वो ब्लंडर ऐसा है कि उसको खुद भगवान भी सही नहीं कर सकता जब तक तुम्हारे दिमाग से शुरुआत ना हो, जब तक दिमाग में वो थॉट ना आए ना कि करो या मरो, that is the situation. अब you do not have to take it in literal terms, लेकिन तुम्हें समझना है कि मेरे को करना है तो हंड्रेड परसेंट करना है, फिर रिजल्ट की चिंता नहीं करनी है, फिर फिर होगा भी नहीं, फिर रिजल्ट में तुम्हारे को कोई टेंशन नहीं होने वाली। मैं तुमको बता रही हूँ, अगर तुमने अपना हंड्रेड परसेंट फुल एफर्ट मारा, पूरा साल का मैक्सिमम यूटिलाइजेशन किया, कोई दुनिया की ताकत नहीं है जो तुम्हारा एडमिशन रोक सके। ये मैं तुमको आज लिख के दे रही हूँ। अगर तुमने सच में, सच बता रही हूँ मैं, अगर तुमने अपने टीचर की हर, हर बात मानी, टीचर का हर जो उसने इंस्ट्रक्शन दिया फॉलो किया, दिल से किया और अपना समझ के किया, तो तुम्हें कोई नहीं रोक पाएगा। So that is it what I want to tell to all of you. जितने भी बच्चे यहाँ पे मेरे साथ जुड़े हैं, आपको जरूरत है ये सुनने की, यार कड़वा सच हो या सच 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 ही होता है, तो वो सुनना बहुत जरूरी है हमारे लिए। और इसीलिए मैं आप लोगों को यहाँ पे ये बोलूंगी <clears throat> क्या करना है। अब जैसे ही वीडियो आप अक्टूबर में देख रहे हो, हो सकता है आप नवंबर में देखो, दिसंबर में देखो, कुछ बच्चे जनवरी में देखेंगे, मई में देखेंगे। तुम जब भी देखो ये वीडियो को, जब भी ये टारगेट है जो मिनिमम तुम्हें कंप्लीट करने हैं, पूरा सिलेबस कंप्लीट नहीं है तो तुम्हारा एफर्ट फुल नहीं है। तुमने कम से कम छह साइकिल अपनी रिवीजन की नहीं करी है, तुम्हारा एफर्ट फुल नहीं है। तुमने कम से कम दस टेस्ट हर सब्जेक्ट का नहीं लगाया, तुम्हारा एफर्ट फुल नहीं है। और तुम्हें डाउट है किसी सब्जेक्ट में तो एफर्ट फुल नहीं है। अब इसको कहाँ से सही करना है वो तुम्हारे हाथ में है। तुम्हें यूट्यूब से पढ़ना है, तुमको अपने ट्यूशन वाले टीचर से पढ़ना है, तुमको मुझसे पढ़ना है, तुमको बैच में पढ़ना है, that is totally upon you. But choice should be कि वो चॉइस तुम्हें तुम्हारे एडमिशन तक लेके जाए। तुमने जो भी पाथ चुना है ना, जो भी टीचर चुना है, वो तुम्हारा ये काम पूरा करवाए और तुम्हें एडमिशन करवाए। सिंपल सी फंडा ये है, चॉइस पूरी तरीके से तुम्हारे हाथ में, लेकिन चॉइस सही होना मैं चाहूंगी कि वो बहुत जरूरी है, क्योंकि ये तुम्हारे साल की बात है और ये साल दोबारा वापस नहीं आएगा। सो मेक श्योर कि इसका तुम मैक्सिमम मैक्सिमम यूटिलाइजेशन करो। That is it what I want to tell to all of you. मैं चाहती हूँ कि आप लोग इस चीज़ को बहुत सीरियसली लें और बाकी अगर तुमने चाह लिया तो हम सब तुम्हारे साथ हैं। ये मैं तुमको पूरे पूरे हंड्रेड परसेंट अश्योरिटी से कह रही हूँ, हर एक टीचर किसी भी सब्जेक्ट के, अगर आप साइंस के हो, आर्ट्स के, कॉमर्स को, जिस भी टीचर, जो भी टीचर इस प्लेटफॉर्म पे है, वो टीचर तुम्हें पूरी क्षमता रखता है तुम्हारे कॉलेज में पहुंचाने की। बस ज़रूरत है कि तुम्हें उस पर भरोसा करना पड़ेगा। जो भी सब्जेक्ट है, हर एक सब्जेक्ट के लिए मैं बोलूँ, science, arts, commerce, English, GT, हर टीचर, रिजल्ट सब टीचर्स ने दिया है आपको यहाँ पे। और अब तुम उस रिजल्ट का हिस्सा बनना चाहते हो या नहीं बनना चाहते हो, ये तुम्हारे ऊपर चॉइस है। सो दैट इज इट. मैं सजेस्ट करूंगी, सिंपल तरीका है कि आप लोग शुरुआत करो। मैं ये बोलूंगी कि यार अपने वो एक एक कोट है, बहुत फेमस कोट है कि अपने आप को चारों तरफ अपने मिरर्स सराउंड करके रखो ताकि तुम्हें हर जगह विनर मिले। और विनर कब दिखेगा? जब तुम विनर बनोगे। तो विनर बनने का अगर टारगेट है तो शुरुआत कर दो, कल नहीं आने वाला है। और शुरुआत मैं चाहूंगी कि आप Adda247 के साथ करो, क्योंकि ये एक ऐसी आर्मी है ना जिसने CUET की ऐसा रिजल्ट की फैक्ट्री दी है। मैं चाहती हूँ तुम्हारा रिजल्ट भी उसमें से एक और ड्रॉपर, अगर ड्रॉपर नहीं, बिल्कुल नहीं, अगर तुम फाइटर हो तो फाइट बैक करना है और फाइट बैक सही तरीके से करना है, कोई भी स्टोन अनटर्न नहीं छोड़ना है। मैं सजेस्ट करूंगी आप एक महापैक ज्वाइन करिए, जो भी आप स्ट्रीम के हो। और यार एक साल अगर दे ही रहे हो तो फुल फुल फ्लेजेडली दो ना। क्यों ऐसा करना है कि मैं मैं यूट्यूब से या ये इधर से पढ़ लूंगा उधर से पढ़ लूंगा, दोबारा से देना है क्या? नहीं देना है ना। तो एक बार पढ़ो, ऐसा पढ़ो कि यार जी जान लगा दूंगा मैं, जी जान लगनी चाहिए इस बार, दिखना चाहिए वो एफर्ट। और जिस भी स्ट्रीम के मैं बोलूंगी महापैक लो, क्योंकि महापैक में सारे बैचेस आते हैं। रिवीजन महा कितनी बार करोगे, टीचर तुम्हारे पास चौबीस घंटे रहने वाला है। तो आप महापैक ज्वाइन करिए अगर तुम श्योर हो अपने रिजल्ट के लिए। कोड तुम्हारे सामने, इस कोड से तुम्हें मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा। लेकिन ये सब तो टेम्पररी बातें हैं, सोच इंपॉर्टेंट है, अगर सोच है तो रिजल्ट मिलेगा। कैसे करना है ज्वाइन एक बार देख लो, पर मैं दोबारा वही बोलूंगी, ये सब तो चलता रहेगा। कुछ बच्चे बैच ज्वाइन करके भी नहीं करते, क्यों? क्योंकि यार एफर्ट इंपॉर्टेंट है। नॉर्मल Adda247 पे जाना, यहाँ पे अंडरग्रेड एंट्रेंस के CUET सेक्शन में CUET महापैक पे जाना। महापैक में साइंस, आर्ट्स, कॉमर्स तीनों का आपका महापैक अवेलेबल है। कोई भी स्ट्रीम है आप उसको ओपन करना, अभी डिस्काउंट चल रहा है वैसे तो। कोड लगाना जो मैंने आपको बोला वाई फाइव वन थ्री डिस्काउंट का, और यहाँ से आपको ये बैच मिल जाएगा। मेरे को नहीं बात करनी कि यार कितने का बैच है, क्या बैच है, I don't care, I want just I just want one thing कि इट्स इंपॉर्टेंट कि आप रिजल्ट की तरफ फोकस करो, ठीक है। One thing is that is important is अगर आप ड्रॉप ले रहे हो, अगर आप ड्रॉप ले रहे हो तो it's now the time to show everyone कि आप क्या कर सकते हो। You are a fighter, just believe that you are a fighter, that is it. Time waste नहीं करेंगे, बैचेस में एनरोल कर सकते हैं, कोड आपके सामने है। ऑल द बेस्ट बच्चों, क्या सीखा इस वीडियो से कमेंट करके ज़रूर बताना। All the best.